नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है डॉक्टर नीलम शर्मा, इस विडियो में हम डिसकस करेंगे कि सेटगी कैपसूल का उप्योग किन कंडीशन्स में किया जाता है, सेटगी कैपसूल को कैसे लेना चाहिए और सेटगी कैपसूल की वज़े से क्या साइड इफेक्ट्स हो सकते ह सेटगी एक ब्रैंड नेम है, सेटगी कैपसूल के अंदर दो दवाओं का कॉंबिनेशन होता है, सेटगी कैपसूल के अंदर सॉल्ट कंपोजिशन रबिप्राजोल 20 mg और डोमपेरिडोन 30 mg होता है, सेटगी कैपसूल पेट में उत्पन होने वाले एसिट की मात्रा को कम कर सेटगी कैपसूल का उपयोग पेट में जलन होने पर, पेट में गैस बनने पर, बधजमी होने पर, खटी डकारे आने पर, सीने में जलन होने पर, पेट में अलसर होने पर, उल्टी आने पर और उल्टी आने का मन होने पर सेटगी कैपसूल का उपयोग किया जाता है. सेटगी कैपसूल को डॉक्टर एंटिबायोटिक दवाओं या अन्य दवाओं के साथ दवाओं की वज़़ से होने वाले साइड इफेक्स को कम करने के लिए भी लेने की सलाह दे सकता है जैसे दर्द को कम करने के लिए उपयोग की जाने वाली दवाओं की वज़ा से पेट में जलन, पेट में दर्द या पेट में अलसर हो सकती है। इसलिए इन side effects को रोकने के लिए भी डॉक्टर सेटगी capsule को दर्थ की दवाओं के साथ लेने की सलाह दे सकता है। ज्यादातर अंटिबायोटिक दवाओं के सामान्य side effects में उल्ती आना, उल्ती आने का मन होना और पेट में गैस बन सकती है। इसलिए अंटिबायोटिक दवाओं की वजह से ये side effects ना हो। इसलिए आपका डॉक्टर सेटगी capsule को अंटिबायोटिक दवाओं के साथ भी लेने की सलाह दे सकता है। इसके अलावा सेटगी capsule का उपयोग कुछ medical conditions जैसे gastric ulcer, acid reflux और जोलिंगर-ellison syndrome को ट्रीट करने के लिए भी सेटगी capsule का उपयोग किया जाता है। जोलिंगर-ellison syndrome एक ऐसी स्थिती है, जिसमें पेट में acid का उत्पादन बहुत अधिक होता है। दोस्तों अगर आपको वीडियो पसंद आ रहा है, तो कृपया वीडियो को लाइक करना वचैनल को सब्सक्राइब करना न भूले। Side effects की बात करें तो वैसे तो ज्यादातर व्यक्तियों में सेटगी capsule की वज़ह से कोई side effects नहीं होते हैं। लेकिन कुछ पसंद व्यक्तियों में सेटगी capsule की वज़ह से कुछ side effects हो सकते हैं। इसके अलावा सेटगी capsule की वज़ह से कुछ व्यक्तियों में cups की समस्या भी हो सकती है। लंबे समय तक सेटगी capsule का सेवन करने से यानि कई महीनों या कई सालों तक सेटगी capsule को लेने से शरीर में vitamin C, vitamin B12, calcium, iron और magnesium की कमी हो सकती है। इसलिए डॉक्तर की सला के बिना सेटगी capsule को दो सब्ता से अधिक नहीं लेना चाहिए। लंबे समय तक या दिन में कई बार सेटगी capsule को लेने से औस्टियोपोरोसिस होने का जोखिम अधिक हो जाता है। औस्टियोपोरोसिस होने पर शरीर की हड्या बहुत ही कमजोर व अंदर से खोखली हो जाती है। सेटगी capsule की वज़े से औस्टियोपोरोसिस तभी होता है, जब सेटगी capsule का सेवन लगातार एक साल या उससे अधिक समय के लिए किया जाए। अगर आप दिन में कई बार या लंबे समय से सेटगी capsule को ले रहे हैं, तो आपको कैलशियम और विटामिन D के supplements डॉक्टर की सलाह के अनुसार लेते रहना चाहिए। ताकि ऑस्टियोपोरोसिस होने के जोखिम को कम किया जा सके। या आपको कैलशियम से भरपूर खाद्य पदार्थों का सेवन भरपूर मात्रा में करना चाहिए। और विटामिन D के लिए हर रोज 10 से लेकर 15 मिनिट सुबह की धूप में बैठना चाहिए। अब हम डिसकस करेंगे की सेटगी capsule को कैसे लेना recommended होता है। आम तोर पर 18 वर्ष से अधिक उम्र के ज्यादातर व्यक्तियों को डॉक्तर सेटगी capsule को दिन में एक बार और सुबह खाली पेट लेने की सला देते हैं। सेटगी capsule को खाना खाने से कम से कम एक घंटे पहले लेना चाहिए। सेटगी capsule की दोज उम्र, शरीर के वजन और बीमारी की गंभीरता के आधार पर कुछ व्यक्तियों में इससे अलग भी हो सकती है। वैसे प्रेगनेंट महिलाओं और स्तनपान करा रही महिलाओं के लिए सेटगी capsule का सेवन करना recommended नहीं है। लेकिन ज्यादा जरूरत पढ़ने पर डॉक्तर प्रेगनेंट महिलाओं और स्तनपान करा रही महिलाओं को सेटगी capsule को लेने की सला दे सकता है। इसलिए प्रेगनेंट महिलाओं और स्तनपान करा रही महिलाओं को सेटगी कैपसूल को लेने से पहले डॉक्तर से परामर्ष लेना चाहिए। वीडियो को देखने के लिए आपका धन्यवाद अगर आपको वीडियो पसंद आया तो प्लीज वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और अगर आपका सेटगी कैपसूल से संबंधित कोई प्रश्न है तो आप कमेंट करके पुछ सकते हैं।